हेलो एवरीवन, मैं राजेश भंडारी आप सबका स्वागत करता हूं अपने चैनल electrical adda में। तो जैसा आप सबको पता है कि हमारा जो चैप्टर चल रहा था, लाइट चैप्टर चैप्टर जो चल रहा था, ठीक है, उसका जो नेक्स्ट टॉपिक मैं लेके आया हूँ आपके लिए <clears throat> total internal reflection, ठीक है। तो ये बहुत बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो टॉपिक है ये आपका, ठीक है, total internal reflection बहुत आता है एग्जाम में। तो इसको समझते हैं हम क्या होता है ये। तो पहले मैं इसको एक डायग्राम के थ्रू समझाता हूँ, तब हम इसकी डेफिनेशन करेंगे। तो आप लोगों ने अभी तक जो लाइट चैप्टर में पढ़ा है कि जब भी आपकी कोई लाइट क्या होता है, एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है, रिफ्रैक्शन में आपने पढ़ा होगा कि कोई भी एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है तो वो बैंड होती है, ठीक है। तो जो total internal reflection है उसमें क्या होता है, जब भी आपकी लाइट कोई डेंस जो आपका मीडियम होता है उससे रेयर मीडियम में जा रही है, ठीक है। सपोज आपका कोई डेंस मीटर यानी डेंस मीडियम यानी वाटर ले लिया आपने, ठीक है, और रेयर मीडियम यानी एयर ले ली। तो आपने पढ़ा है कि जब भी आपकी लाइट ऐसे होती है, ठीक है, तो डेंस मीडियम से अगर आएगी, ठीक है, ये इंसिडेंट एंगल बन गया आपका आई, ठीक है, और ये आपका नॉर्मल हो गया। तो ये जो नॉर्मल है उससे दूर हटती है, ठीक है, यानी नॉर्मल से थोड़ा ऐसे दूर की तरफ चले जाएगी, ठीक है, और ये आपका एंगल बनेगा आर, ठीक है। इतना आप लोगों को सबको पता ही होगा। तो ये नॉर्मल से दूर हटती है, ठीक है, जब भी डेंस से रेयर मीडियम में आती है। तो यहीं से आपका जो कॉन्सेप्ट स्टार्ट होता है total internal reflection का। अगर आपने क्या करा, अब ये इस एंगल को यहाँ से बढ़ाते गए, ठीक है, आपने ये एंगल यहाँ से इंक्रीज करते रहे, ठीक, तो वो क्या होगा, ये एंगल भी आपका इंक्रीज करता रहेगा, ठीक है, ये यहाँ से एंगल आर भी आपका इंक्रीज करता रहेगा। जितना ज़्यादा आप एंगल से लाइट को इंसिडेंट करोगे उतना ज़्यादा एंगल पे ये रिफ्लेक्ट होगी, ठीक है। तो सेकंड पार्ट हम देखते हैं, सेकंड चीज हम देखते हैं critical angle. Critical angle क्या होता है, ठीक है। तो वो एंगल, ठीक है, सपोज आपने ये लाइट इंसिडेंट करी, ये भी आपका क्या है, डेंस से, से रेयर में जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे ये एंगल बनेगा आई, इंसिडेंट एंगल, ठीक है। वो critical angle जिस पे ये जो आई लाइट है ये नॉर्मल से इतना दूर हटी, इतना दूर हटी कि ये कितना हो जाए 90 डिग्री पे इनके बीच जो एंगल बने वो 90 बने यहाँ पे नॉर्मल और जो आपकी रिफ्रैक्टेड रे होती है उसके बीच में 90 डिग्री बने, ठीक है। तो इस एंगल को, यानी जो ये एंगल आपका आई आया है, एंगल आई, इसको बोलते हैं हम सी, यानी critical angle.
ठीक है, ये जो एंगल आई होगा वो critical angle के बराबर होगा। ठीक है, तो वो एंग, उस वो एंगल जिस पे आपने लाइट इंसिडेंट करी और जो रिफ्रैक्टेड होके, यानी नॉर्मल से इतनी दूर हटी कि वो 90 डिग्री पे आ गई, जैसे यहाँ से दूर हटेगी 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 और ये ऐसे हो जाएगी, पूरी 90 डिग्री पे हो जाएगी। ठीक है, तो उस एंगल को हम बोलते हैं critical angle, कि हमने critical angle पर अगर हम कोई भी लाइट अगर डालेंगे तो जो उसका रिफ्रैक्शन, जो रिफ्रैक्टेड रे होगी वो 90 डिग्री पे होगी आपकी। ठीक है, तो इस एंगल को बोलते हैं हम critical angle. ठीक है, इसकी डेफिनेशन भी हम ऊपर पढ़ेंगे अभी। थर्ड केस हम देखते हैं total internal reflection का। total internal reflection में क्या होगा आपका, ठीक है, सपोज ये आपके क्या है, ये डेंसर मीडियम है, ठीक है, और ये आपका रेयर मीडियम है। अब आपकी लाइट कोई लाइट इंसिडेंट करिए आपकी कुछ इस तरीके से, ठीक, एंगल आई पे, एंगल आई, ठीक है, और आप अब आपने इतने एंगल पे आपने लाइट को इंसिडेंट किया, ठीक है, एंगल आई की वैल्यू इतनी है कि आपकी लाइट अब क्या हुआ 90 डिग्री से ज़्यादा, यानी रिफ्रैक्टेड होके उसी मीडियम में वापस चले जाए ऐसे, ठीक है, उसी मीडियम में वापस चले जाए, ठीक है, तो इसको बोलते हैं हम total internal reflection. ठीक है, total internal reflection कि आपने जब भी जो ये एंगल आई है उसको critical angle से जैसी ही आपने ज़्यादा किया तो ये लाइट जो रिफ्लेक्ट होके उसी मीडियम में वापस चले जाएगी, तो इसी को बोलते हैं हम total internal reflection. ठीक है, तो यहाँ पे जो आपके रिफ्लेक्शन जो थे वो लॉ यहाँ पे अप्लाई होंगे, जितने एंगल पे आपने इसको इंसिडेंट किया उतने ही एंगल पे ये रिफ्लेक्ट होगी। ठीक है, तो 90 डिग्री से जैसे critical angle से आपने ज़्यादा एंगल ये बढ़ाया, ठीक है, सपोज एंगल ये था पहले, पहला केस, तो ये इतना बेंड हुई, फिर आपने इसका एंगल को और बढ़ाया तो 90 डिग्री पर आ गई, और और बढ़ाएँगे तो ये वापिस उसी मीडियम में चले जाएगी। ठीक है, तो इसको बोलते हैं हम total internal reflection. ठीक, तो अब इनकी हम डेफिनेशन देखते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं critical angle. Critical angle की definition, critical angle is the angle of incident for which angle of reflection is 90 degree. तो यही मैंने आपको बताया था, critical angle हम किस एंगल को बोलते हैं कि वो एंगल जिस पे आपका जो रिफ्रैक्टेड रे होती है वो 90 डिग्री पे आ जाती है, तो उसी को हम critical angle बोलते हैं। ठीक है, तो ये फर्स्ट डेफिनेशन है। total internal reflection की क्या थी? Total internal reflection is the phenomena that involves the reflection of all the incident light of the boundary, ठीक है। यानी जितनी भी आपकी आ, मतलब वो एंगल जिस पे आपका जो इंसिडेंट रे होती है वो बाउंस बैक हो जाती है उसी मीडियम में, तो उस, उस एंगल को हम बोलते हैं, या उस, उस, उस प्रोसेस को बोलते हैं, फिनोमेना को बोलते हैं total internal reflection, ठीक है। और ये एंगल जो हमें मिलता है critical angle से ज़्यादा पे मिलता है, ठीक है। critical angle से ज़्यादा ही करोगे तो ये लाइट अब यहाँ से यहाँ चले जाएगी, तो उसको हम total internal reflection बोलते हैं, ठीक है। अब total internal reflection की कुछ कंडीशन भी है कि ऐसा नहीं है कि हमेशा हमें total internal reflection मिल जाएगा। उसकी दो कंडीशन है आपकी, क्या, a light ray in the more dense medium to goes to dense, more dense medium to less dense medium, ठीक है, लेस डेंस मीडियम, ठीक। तो आपकी जो लाइट है ना वो हमेशा डेंस मीडियम से रेयर मीडियम में जानी चाहिए, तभी आपको total internal reflection का जो ये कंडीशन मिलेगी, ठीक है। डेंस मीडियम से रेयर मीडियम में ही जानी चाहिए, ऐसे नहीं कि रेयर से डेंस में जाएगी, तब आपको ये तब आपको total internal reflection नहीं मिलेगा, ठीक है। और the angle of incident for light ray is greater than the critical angle, ये भी हमने पढ़ लिया। तो total internal reflection आपको तब भी मिलेगा जब आपका ये एंगल, ये वाला एंगल जो है ये critical angle से ज़्यादा मिलेगा, यानी सी से ज़्यादा होगा, ठीक है। ये जो होगा सी से ज़्यादा होगा, तब आपको total internal reflection की कंडीशन मिलेगी, ठीक। अब हम देखते हैं refractive index and critical angle में रिलेशन। तो हम रिलेशन देखेंगे, relation between refractive index and critical angle, ठीक है। तो reflective index और critical angle में क्या रिलेशन होता है उसको देखते हैं हम। तो हम क्या है जो reflective index लेते हैं, ठीक है, डेंसर मीडियम का जो हम लेंगे उसको लिखेंगे हम एन डी से, और रियर मीडियम का जो reflective index होगा उसको हम लेंगे एन आर से, ठीक है। तो इसको हम ले लेते हैं एन आर से। तो जो स्नेल लॉ होता है, स्नेल लॉ क्या होता है, sine I upon sine R, ये आप लोगों ने सब पढ़ा है। ये इक्वल टू होता है जब आपकी लाइट, देखो हमें क्या निकालना है, रियर मीडियम का reflective index निकालना है, तो एन आर अपॉन और किसके रिस्पेक्ट में, डेंसर मीडियम के, क्योंकि आपकी लाइट जो हो रही है डेंसर से रियर में जा रही है, ठीक है। तो रियर मीडियम का reflective index किस, किसके रिस्पेक्ट में, डेंसर मीडियम के, तो इसको इस तरीके से लिखेंगे, ठीक है। तो इसको आप इस तरीके से भी लिख सकते हो, डी एन आर, ठीक है। तो आपको चाहे ऐसे लिखना है चाहे ऐसे लिखना है, दोनों तरीके से कैसे भी लिख सकते हो। अब जो आपके critical angle के लिए जो कंडीशन है वो क्या है, आपका आई जो होना चाहिए वो किसके बराबर होना चाहिए, सी के बराबर होना चाहिए, वो भी मैंने बताया, ठीक है, critical angle के बराबर, यानी और आर कितना होगा, आर हमें 90 डिग्री पे मिलेगा, ठीक, जो भी हमने पीछे डायग्राम देखा था। तो ये दोनों वैल्यू पुट कर देते हैं, तो साइन आई की जगह लिख देंगे साइन सी और साइन आर की जगह लिखेंगे साइन 90 डिग्री, ठीक, तो इसे लिख देंगे N R upon N D. ठीक, तो साइन 90 का मान वन होता है, ठीक है, इसकी वैल्यू वन होती है, तो इसको लिख लेंगे sine C equal to N R upon N D. ठीक, इसको एक चीज और लिख सकते हैं हम, या तो आप ऐसे लिख लो या साइन सी इक्वल टू हम क्या लिख सकते हैं बताओ। तो अभी मैंने इसको बताया था आपको ऊपर ये क्या होता है, एन डी आर होता है ना, तो इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ one upon R N D. R को पहले लिख देंगे, डी को पहले, आपने पढ़ा होगा रिवर्सिबिलिटी, ठीक है। तो उसमें क्या होता है, जैसे आपका डी एन आर है तो आप इसको क्या लिख सकते हो, one upon R N D लिख सकते हो, ठीक है। यानी किसी का reflective index आपका अगर डेंसर टू एयर का थ्री अपॉन फोर है तो रियर टू डेंसर कितना हो जाएगा, फोर अपॉन थ्री, ठीक है, तो उल्टा हो जाता है। तो इसकी जगह ये आपका फॉर्मूला ये बन सकता है, तो साइन सी की जगह मतलब ये दो फॉर्मूला बन जाएंगे, या तो डी एन आर लिखो या one upon R N D लिखो, ठीक है। तो ये critical angle और reflective index में रिलेशन आ गया आपका, ठीक। तो इतना आपको याद रखना है। तो आप चाहे ये वाला फॉर्मूला याद रखो, चाहे ये वाला डी एन आर याद रखो या आर एन डी याद रखो, साइन सी इक्वल टू। तो I hope आपको समझ में आया होगा। तो thank you.